नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम Bioaman है और आप सभी का स्वागत करता हूं Bioaman Point पर। आज के इस क्लास में हम बात करेंगे Five Kingdom Classification को किस प्रकार से बांटा गया, किस आधार पर बांटा गया। ठीक है, जैसे आपको पता है कि Five Kingdom Classification 1969 में आर एच विटेकर नामक वैज्ञानिक ने दिया था। ठीक है, Five Kingdom Classification में कौन-कौन से किंगडम आते हैं? सबसे पहले उन्होंने रखा किंगडम मोनेरा, फिर रखा किंगडम प्रोटिस्टा, फिर रखा किंगडम फंजाई को, इसके बाद किंगडम प्लांटी और किंगडम एनिमेलिया। ठीक है, ये थे हमारे Five Kingdom Classification. इसको किसने दिया? आर एच विटेकर ने 1969 को दिया। ठीक है, आर एच विटेकर ने 1969 को दिया। आखिरकार उन्होंने किन किन लक्षणों के आधार पर बांटा, ठीक है, हम ये देखने वाले हैं। सबसे पहले हम देखते हैं इनके कोशिका का प्रकार क्या है। ठीक है, मोनेरा में किस प्रकार की कोशिका पाई गई, ठीक है, कोशिका का प्रकार, सेल टाइप। ठीक है, तो हमको देखने को मिलता है कि मोनेरा में आपकी प्रोकैरियोटिक कोशिका पाई गई। कौन सी? प्रोकैरियोटिक, प्रोकैरियोटिक। ठीक है, ये थोड़ा सा पुरानी कोशिका थी, आद्य कोशिका थी, ठीक है, होती है। इसके बाद जितने भी जीव हैं उन सभी में यूकैरियोटिक कोशिका पाई गई। ठीक है, यूकैरियोटिक, इधर भी यूकैरियोटिक, इधर भी यूकैरियोटिक और यहां भी यूकैरियोटिक। ठीक है, तो कोशिका पूछा जाए सबसे पहले, कोशिका मोनेरा में कौन सी? प्रोकैरियोटिक कोशिका पाई गई। कौन सी कोशिका? प्रोकैरियोटिक कोशिका। सेकंड क्या है? कोशिका भित्ति किसकी बनी होती है? कोशिका भित्ति के आधार पर भी इन्होंने वर्गीकरण को किया। तो जो मोनेरा थे उसमें जो कोशिका भित्ति थी वो सेलुलोज रहित थी। क्या थी? सेलुलोज रहित थी, सेलुलोज नहीं था, वो अमीनो अम्ल की बनी थी। ठीक है, अमीनो एसिड से मिलकर के बनी थी। किसकी कोशिका? किंगडम मोनेरा की जो कोशिका थी वो अमीनो एसिड से मिलकर के बनी थी। ठीक है, अब बात करते प्रोटिस्टा। तो प्रोटिस्टा में कुछ में कोशिका भित्ति उपस्थित थी और कुछ में नहीं उपस्थित थी। ठीक है, कुछ में उपस्थित थी और कुछ में नहीं उपस्थित थी। ठीक है, अब अगर बात करें फंजाई, तो फंजाई की जो कोशिका भित्ति थी वो काइटिन से बनी थी। किससे? काइटिन से बनी थी। जो फंजाई की कोशिका भित्ति थी वो काइटिन से बनी थी, सेलुलोज रहित थी, सेलुलोज नहीं पाया गया। ठीक है, लेकिन प्लांट यानी कि पादप की कोशिका भित्ति किससे बनकर मिलकर के बनी बनी होती है? वो होती है सेलुलोज से, ठीक है। किससे मिलकर के? तो सेलुलोज से मिलकर के बनती है किसकी कोशिका भित्ति? पादप की कोशिका भित्ति, ठीक है। और जंतु में कोशिका भित्ति क्या होती है? अनुपस्थित होती है। जंतु में सेल वॉल एब्सेंट होती है, जैसे आप में और मेरे में सेल वॉल क्या है? एब्सेंट है, सेल वॉल नहीं पाई जाती, ठीक है। इसके बाद हम बात करते हैं आपकी केंद्रक झिल्ली की। केंद्रक के बाहर झिल्ली जो पाई जाती किसमें किसमें पाई गई, किसमें किसमें नहीं पाई गई, ठीक है। तो केंद्रक झिल्ली ये जो मोनेरा थे ना, इसमें एब्सेंट थी, अनुपस्थित थी, ठीक है। बाकी सब में केंद्रक झिल्ली, प्रोटिस्टा में भी केंद्रक झिल्ली उपस्थित थी, फंजाई में भी उपस्थित थी, प्लांटी में भी उपस्थित थी और एनिमेलिया में भी केंद्रक झिल्ली उपस्थित थी। केंद्रक झिल्ली को क्या बोलते हैं? न्यूक्लियर मेम्ब्रेन बोलते हैं। एक क्वेश्चन है, जवाब दीजिएगा, कोशिका की खोज किसने और कब किया था? पहला क्वेश्चन मृत कोशिका की खोज, and second question is living कोशिका की खोज, जीवित कोशिका की खोज किसने किया था? यही बता दो बस, कब मत बताओ, यही बता दो बस, है ना। मेरे को नहीं पता है भाई, मैं भूल गया हूं, इसीलिए मैं आपसे पूछ रहा, ठीक है, सच में भूल गया हूं भैया। तो ये कोशिका झिल्ली है, कोशिका झिल्ली के बाद इसकी संरचना देखा गया, ठीक है, इसकी बॉडी देखी गई कि मोनेरा की शरीर की संरचना कैसी है, ठीक है, सेलुलर बॉडी कैसी है, ठीक है। तो मोनेरा की सेलुलर था, कोशिकी थे, इनके अंदर कोशिका पाई गई, ठीक है। प्रोटिस्टा के अंदर भी, प्रोटिस्टा के अंदर भी जितने लोग आ रहे थे ना, जितने जीव वगैरह, उन सभी के अंदर कोशिका पाया जा रहा, सिर्फ सेल, ठीक है। क्या पाया जा रहा है? सेलुलर थैलस पाया जा रहा है, सेलुलर थैलस पाया जा रहा है। लेकिन जब हम मोनेरा से थोड़ा सा आगे बढ़ें, कहां पर गए हम लोग? फंजाई पर गए, तो यहां पर बहुकोशिका पाया जाता है, बहुकोशिक और अदृढ़ ऊतक। अदृढ़ ऊतक मतलब होता है लूज टिश्यू, ठीक है। कौन से टिश्यू? लूज टिश्यू, ढीले टिश्यू पाए गए, ठीक है। बहुकोशिकी, अधिक कोशिका पाया गया, लेकिन टिश्यू कैसे पाए गए? ढीले टिश्यू पाए गए। उसके बाद हम प्लांटी में देखते हैं, तो प्लांटी में हमें देखने को मिलता है कि यहां पर ऊतक पाया गया और अंग पाया गया, ठीक है। ऊतक और अंग, टिश्यू और ऑर्गन देखने को मिला। हम जब आगे बढ़े एनिमल्स में, एनिमल्स में हमको ऑर्गन सिस्टम देखने को मिला, अंग तंत्र देखने को मिला, ठीक है। अंग तंत्र मिल करके काम कर रहा था, ठीक है। टिश्यू में क्या देखने को मिला? सेल तो देखने को मिली, हमें पता है सेल से बनता है ऊतक। ये वाली लाइन देखे हो कि नहीं? देखना, रिवीजन करवा दूं। सेल, टिश्यू, टिश्यू से ऑर्गन, ऑर्गन से क्या बनता है? Organ system, and organ system से क्या बनता है? ऑर्गेनिज्म।
ठीक है, देखो यहाँ पे सेल पाई गई, यहाँ पर भी सेल पाई गई, यहाँ पर क्या पाया गया, यहाँ पर टिश्यू पाया गया, लेकिन लूज टिश्यू। यहाँ पे या क्या पाया गया, यहाँ पे ऑर्गन पाया गया, ठीक है, ऑर्गन और ऑर्गन सिस्टम पाया गया। फिर इसके आगे यहाँ पे ऑर्गन पाया गया, प्लांटी में ऑर्गन मिले, फिर एनिमेलिया में ऑर्गन सिस्टम मिले। जब ऑर्गन सिस्टम मिल जाता है तो एक ऑर्गेनिज्म का निर्माण करता है, ठीक है। तो ऑर्गन सिस्टम किसमें देखने को मिले, एनिमेलिया में, ठीक है। इसको मिटा दें, चलिए अब देखा गया कि पोषण की विधि क्या है। पोषण विधि, ये खाना कैसे लेते हैं, ठीक है। तो जो मोनेरा के अंदर थे, किसके अंदर, मोनेरा के अंदर, ये स्वपोषी थे, स्वपोषी तथा परपोषी दोनों थे, ठीक है। ऑटोट्रॉपिक और हेट्रोट्रॉपिक न्यूट्रिशन, ठीक है, दोनों थे यहाँ पे। प्रोटिस्टा में देखा जाए तो प्रोटिस्टा आपके स्वपोषी थे तथा परपोषी दोनों थे, ये भी, ठीक है। कुछ प्रोटिस्टा खुद से खाना बना रहे थे, कुछ प्रोटिस्टा जो है क्या थे, खाना के लिए दूसरों पर डिपेंड थे। लेकिन जो फंजाई थे ये परपोषी ही थे, ठीक है, और ये मृतपोषी एवं परजीवी भी थे, ठीक है। मृतपोषी मतलब मरे हुए जीवों से खाना प्रदान करते थे, खाना लेते थे। कौन? फंजाई। और परजीवी मतलब पैरासाइट, किसी दूसरे के ऊपर रहते थे, वहीं पे खाना वाना बना के खाते थे। मृतपोषी को पता है क्या बोलते हैं? इसको बोलते हैं सैप्रोफिटिक नेचर। सैप्रोफिटिक का मतलब होता है जो मरे हुए जीवों से अपना पोषण प्रदान करता है। परजीवी पता है क्या होता है? परजीवी को बोलते हैं पैरासिटिक, पैरासिटिक नेचर, ठीक है, इंग्लिश में। स्वपोषी को बोलते हैं ऑटोट्रॉपिक, ठीक है, और परपोषी को बोलते हैं, पर मतलब किसी दूसरे पर निर्भर है। परपोषी अलग होता है, परजीवी अलग होता है। परजीवी का मतलब किसी जीव के शरीर में रह करके खाना उसी से ले रहा है। परपोषी का मतलब अपना पोषण किसी दूसरे पर निर्भर करता है। परपोषी को बोलते हैं हेट्रोट्रॉपिक, ठीक है। तो जो हमको फंजाई देखने को मिला वो परपोषी और परजीवी दोनों था, ठीक है। लेकिन प्लांट हमको क्या देखने को मिले, किंगडम प्लांटी के एनिमल सिर्फ और सिर्फ स्वपोषी थे, ठीक है। उनके अंदर एनिमल्स किंगडम, किंगडम प्लांटी के अंदर खाना वो लोग कहाँ से बना रहे थे, खाना खुद से बना रहे थे, ठीक है। और जो किंगडम एनिमेलिया थे वो क्या थे, वो सभी आपके परपोषी थे, ठीक है। एनिमल्स जितने भी हैं वो किसी दूसरे चीज पर निर्भर हैं खाने के लिए, ठीक है, किसी दूसरे चीज पर, वो चाहे प्रोड्यूसर हो, प्राइमरी प्रोड्यूसर हो, सेकेंडरी प्रोड्यूसर हो, ठीक है, या फिर टर्टियरी प्रोड्यूसर हो, प्रोड्यूसर पर निर्भर है, उत्पादक पर निर्भर है, या फिर किसी जीव को भी मार के खा जाते हैं, है ना, परपोषी है, ठीक है, उत्पादक पर भी निर्भर हैं, और ये जो है उपभोक्ता पर भी निर्भर हैं, है ना। कोई बकरी है, बकरी घास खा रही है, तो बकरी किस पे निर्भर है? उत्पादक पे, घास पर। लेकिन शेर आया, बकरी का शिकार किया, बकरी को खा गया। शेर किस पर निर्भर था? बकरी पर, उपभोक्ता पर, है ना। तो, तो ये जो एनिमेलिया है, ये एनिमेलिया हाई क्लास के, मतलब इधर देखो, इधर लो क्लास के जीव थे, फिर थोड़ा सा और अप-, अपर उठे लेवल में आए, फिर और थोड़ा सा ज़्यादा बड़ा, फिर प्लांटी, फिर एनिमेलिया, धीरे धीरे करके बढ़ता जो किंगडम चला गया, ठीक है। अगर प्रजनन की विधि देखें, रिप्रोडक्शन, प्रजनन नीचे दिख रहा है कि नहीं? नीचे एक तरफ स्लाइड मेरी तरफ दिखाइए, कैमरा, कैमरा का आगे वाला सीन, आ, नीचे का, हाँ दिख तो रहा है क्या, ठीक। इसको मेरी तरफ रहने दीजिए तो मेरी तरफ दिखे इस स्क्रीन की क्या चल रहा है यहाँ पे, है ना। मैं कैसा दिख रहा हूँ? मैं अच्छा दिख रहा ना भाई? इसका रोटेट होके ऐसे ऊपर नहीं होता क्या? नहीं कि रोटेट होके जैसे ऊपर की तरफ आ जाए इधर तरफ, तो मैं, मैं भी देखता रहूँ ना कि मैं कैसा दिख रहा। कमेंट तो खैर नहीं आ रहे हैं। अच्छा लैपटॉप नहीं, नहीं कोई जरूरत नहीं, फिर आप बता दीजिए, ठीक है, कोई ना कोई ना, मैं देख लूंगा ऐसे ही, ठीक है। प्रजनन कैसे होता है? रिप्रोडक्शन, ठीक है। तो देखो रिप्रोडक्शन मोनेरा में कैसे होता है, इसमें संयुग्मन होता है, ठीक है। संयुग्मन, संयुग्मन क्या होता है? एक दूसरे से आपस में आकर के मिल लेते हैं, संयुग्मन होता है। निषेचन नहीं होता, फर्टिलाइजेशन नहीं होता है, याद रखना। प्रोटिस्टा में क्या होता है? प्रोटिस्टा में युग्मक बनते हैं, यहां पर तो युग्मक बनने लगे, ठीक है, युग्मक संलयन होता है, ठीक है, युग्मक संलयन एवं संयुग्मन, ठीक है, युग्मक बनते हैं, युग्मन आ-, युग्मक आपस में मिलते हैं, उनका संयुग्मन होता है। लेकिन फंजाई में क्या होता है? इन फंजाई में युग्मक बनते हैं, निषेचन होता है, फर्टिलाइजेशन होता है। इसमें भी आपका निषेचन होता है, प्लांटी में भी, और एनिमेलिया में भी क्या होता है आपका? तो एनिमेलिया में भी आपका होता है निषेचन, ठीक है। तो इस तरह से Five Kingdom Classification को आर एच विटेकर ने क्लासिफाइड किया, ठीक है। प्रोकैरियोट जो है मोनेरा में सभी प्रोकैरियोटिक थे, फिर प्रोटिस्टा में यूकैरियोटिक, बाकी सब में यूकैरियोटिक जीव थे। इसमें जो कोशिका भित्ति थी वो सेलुलोज की नहीं थी, बल्कि अमीनो अम्ल से मिलकर के बनी थी, ठीक है। प्रोटिस्टा में कुछ में कोशिका भित्ति उपस्थित थी, फंजाई में कोशिका भित्ति काइटिन की बनी थी, सेलुलोज नहीं था। प्लांटी में कोशिका भित्ति सेलुलोज से मिलकर के बनी थी और एनिमल्स में कोशिका भित्ति थी ही नहीं, ठीक है। इसके बाद आते हैं केंद्रक झिल्ली, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन, मोनेरा में एब्सेंट थी, बाकी सब में क्या थी? प्रेजेंट थी। इसके बाद आते हैं इसकी बॉडी की संरचना, ये सेलुलर था, सेल से मिलकर के बना था, ये भी सेल से मिलकर के ही बना था। लेकिन इसके बाद जो फंजाई थे ना, वो मल्टी सेलुलर थे, ठीक है, बहुकोशिक थे।
और उसमें अदृढ़ टिश्यू ऊतक पाया गया। अदृढ़, दृढ़ मतलब होता है मजबूत, अलग गया मतलब अदृढ़ मतलब कम मजबूत है ना, लूज टिश्यू पाया गया। इसके बाद प्लांटी में ऊतक देखने को मिला, टिश्यू और ऑर्गन भी देखने को मिला, अंग भी देखने को मिला। किसमें? प्लांटी में। और दोस्तों एनिमेलिया में क्या देखने को मिला? एनिमल्स के अंदर आपका अंग तंत्र देखने को मिला, ऑर्गन सिस्टम। जब ऑर्गन सिस्टम मिलकर काम करते हैं तो क्या बना लेते हैं? एक ऑर्गेनिज्म को बना दे, चलता फिरता ऑर्गेनिज्म। ये देखो जैसे मैं खड़ा हूं बिल्कुल, है ना, है ना जी। <laughs> चलो फिर देखो पोषण की विधि देखा गया कि भैया ये लोग खाना कैसे खाते हैं। तो मोनेरा जो था ना वो स्वपोषी और परपोषी दोनों था, प्रोटिस्टा स्वपोषी और परपोषी दोनों था, फंजाई परपोषी था, ठीक है, और परजीवी था, परपोषी था, परजीवी था। परपोषी का मतलब मरे हुए जीवों पर निर्भर करता था, मरे हुए जीवों से खाना उठाता था, ठीक है। और परजीवी किसी जीव पर रहता था, फंगस आराम से खा, जैसे हमारे सर पे भी फंगस रहता है ना जिसके कारण से बाल झड़ते हैं। अगर कहेंगे तो एक वीडियो बना दूंगा कि बाल कैसे झड़ते हैं, क्यों झड़ते हैं, किस विटामिन की कमी से, है ना। चलिए फिर इसके बाद आया प्लांटी। प्लांटी कैसा था? वो पूरा स्वपोषी था, क्योंकि उसके अंदर क्लोरोफिल उपस्थित था, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया होती थी, क्लोरोफिल उपस्थित था, खाना खूब बनाता था, ठीक है। इसके बाद आता है एनिमेलिया। एनिमेलिया क्या था? वो परपोषी था, दूसरों पर ही निर्भर था। प्रजनन की विधि, ये संयुग्मन करता था, आपस में मिलता था, जो है संयुग्मन की क्रिया के द्वारा नया जीव। फिर युग्मक बनते थे, युग्मक का संलयन होता था आपस में, निषेचन नहीं होता था, नया जीव। फंजाई में क्या होने लगा? फंजाई में निषेचन की क्रिया, फर्टिलाइजेशन की क्रिया होने लगी, शुक्राणु और अंडाणु आपस में मिल करके एक नया जीव बनाने लगे। प्लांट में क्या हुआ? निषेचन होने लगा, फर्टिलाइजेशन होने लगा। और एनिमेलिया में क्या हुआ? निषेचन यानी कि फर्टिलाइजेशन की क्रिया होने लगी। तो इस तरह से Five Kingdom Classification को 1969 में आर एच विटिकर नामक वैज्ञानिक ने बांटा। अब हम नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे, खोल लीजिएगा एनसीईआरटी का पेज नंबर 18। कितना? एनसीईआरटी का दोस्तों पेज नंबर 18, मोनेरा जगत, किंगडम मोनेरा को अब हम डिटेल से पढ़ेंगे, ठीक है। तो आज की क्लास यहीं तक। प्लेलिस्ट चेक करिएगा, वहां पर सभी वीडियोस हैं, अच्छे से देखिएगा। वीडियोस को एक बार, दो बार, तीन बार जब आप देखेंगे ना तो सारा टॉपिक आपको क्लियर हो जाएगा, सब कुछ आपको याद हो जाएगा। और मैं Bioaman गारंटी लेता हूं, वादा करता हूं आपसे, एक एक टॉपिक आपको याद करवा दूंगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Wish you all the best, thank you.